दोस्तों, गर्मी ने तो हमारी जान ही निकाल दी है। कई बार क्या ऐसा नहीं लगता कि एसी से बाहर ही नहीं निकलें, ठंडा पानी हर वक्त फ्रिज से निकाल के पीते ही रहें, या कई बार ऐसा भी लगता है कि ठंडे पानी के शावर के नीचे हमेशा खड़े रहें। मैं doctor Sumit Shrivastava Lifeblysss आज आपको इस वीडियो के थ्रू बताऊंगा कि कैसे हम अपने आप को हीट वेव की चपेट में फंसने से बचा सकते हैं। Friends, I M D Indian meteorological department की खबर के अनुसार भारत के कई शहरों में हीट वेव ने अपना असर दिखाना शुरू कर दिया है, जबकि ये सिर्फ मार्च है, अभी तो अप्रैल मई और जून बाकी है और इंडिया के कई शहरों का टेम्परेचर चालीस डिग्री से ऊपर पहुंच चुका है। जान लेते हैं हीट वेव का बॉडी पे क्या इफेक्ट हो सकता है। सबसे इंपॉर्टेंट इफेक्ट होता है डिहाइड्रेशन, जिसकी वजह से पेशेंट को नौशिया हो सकता है, वॉमिटिंग हो सकती है, कई बार एक्सट्रीम फटीग या थकान का एहसास हो सकता है, मसल में क्रैम्प्स आ सकते हैं, चक्कर आ सकते हैं, या कंडीशन सीवियर होने पर इवन लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस भी हो सकता है। किसी पर्सन को अगर प्रोलॉन्ग हीट एक्सपोजर होता है तो उसे हीट स्ट्रोक आने की पॉसिबिलिटी रहती है, जिस केस में हो सकता है पेशेंट को हाई ग्रेड फीवर, कई बार रेड हॉट स्किन भी डेवलप हो सकती है। उसी के साथ सीवियर केसेस में देखा जा सकता है कंफ्यूजन, डिसओरिएंटेशन, सांस की तकलीफ होना, या कई बार पेशेंट को फिट भी आने की पॉसिबिलिटी होती है। वीडियो के इस पार्ट में जानेंगे कि हम अपने आप को कैसे हीट वेव से बचा सकते हैं। सबसे पहला टिप है, जितना पॉसिबल है अपने सन एक्सपोजर को लिमिट करें और सन के पीक आवर्स में इंडोर्स ही रहें। दूसरा इंपॉर्टेंट टिप है अपने कपड़ों को लेकर, हमेशा लाइट वेट, लाइट कलर्ड और लूज फिटिंग वाले कपड़े पहनें। उसी के साथ इस्तेमाल करें वाइट ब्रिम हैट्स का, कैप्स का या तो गॉगल का, सो that sun exposure को लिमिट किया जा सके। सन की हीट से प्रोटेक्शन पाने के लिए सनस्क्रीन का इस्तेमाल करें जिसका एस पी एफ थर्टी या उससे ज़्यादा हो। Drink lots of water. ऐसा सजेस्ट किया जाता है कि अपने बॉडी में पानी के लेवल को सही तरीके से मेंटेन करने के लिए आठ से दस ग्लासेस पानी पिया जाए, जिसमें आप इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं फ्रूट जूस और वेजिटेबल जूस को। पेशेंट्स अगर एक्सट्रीम डिहाइड्रेशन से गुजर रहे हैं तो कई बार सॉल्ट और शुगर की थोड़ी मात्रा ऐड करने की सलाह दी जाती है, लेकिन इस वक्त एक इंपॉर्टेंट चीज़ को ध्यान में रखना ज़रूरी है। अगर किसी भी पेशेंट को हार्ट, किडनी या लिवर का प्रॉब्लम है तो उन्हें इस एक्सेस वाटर को कंज्यूम करने से पहले अपने डॉक्टर से परमिशन लेना अनिवार्य होता है। अपने शरीर में पानी की मात्रा को जानने का एक सबसे सिंपल तरीका है to monitor the colour of your urine. हमेशा इतना पानी पिए कि आपकी यूरिन का कलर लाइट हो। अगर डार्क हो रहा है तो एक्स्ट्रा पानी कंज्यूम करें। एक्सेसिव और स्ट्रेनस एक्सरसाइज करने से बचें। जब भी आप गर्मी के वक्त एक्सरसाइज कर रहे हो तो आपके पानी के कंजम्पशन को दस से बारह ग्लासेस पर डे तक ले जाएं।
कैफीनेटेड और अल्कोहल बेस्ड ड्रिंक्स को अवॉइड करें, क्योंकि ये दोनों ही टाइप के ड्रिंक्स हमारे शरीर के पानी को कम कर देते हैं और हीट रिलेटेड इलनेस को बढ़ा सकते हैं। अगर आपके घर पर एयर कंडीशनिंग की फैसिलिटी नहीं है तो निराश न हो। कर्टन, शेड्स या ब्लाइंड का इस्तेमाल करें सो that धूप आपके घर पे कम से कम आए और रात के वक्त विंडोज़ को ओपन रखें और अगर पॉसिबल हो तो क्रॉस वेंटिलेशन का सहारा लें। तीन एडिशनल टिप्स हैं। रेगुलर बेसिस पर कोल्ड शावर्स लें। उसी के साथ साथ अपने खाने में स्पाइसी, ऑयली और फैटी फूड का कंजम्पशन कम से कम रखें और अपने मेंटल स्ट्रेस को पूरी तरीके से काबू में रखने की कोशिश करें। गर्मी के वक्त कई बार ऐसा देखा जाता है कि लोग इरिटेबल होने लगते हैं, उन्हें गुस्सा आने लगता है या कई बार दूसरों पर आउटबर्स्ट होने लगता है। हमें एक बात समझना है कि ये एक टेम्पररी फेज है जो कि जल्द ही निकल जाएगा। अपने मेंटल स्ट्रेस को काबू में रखें सो that हम गर्मी के इफेक्ट को कम कर सकें। फ्रेंड्स, ऐसा कहा जाता है when the weather is hot keep a cool mind, when the weather is cold keep a warm heart. Friends, बताई गई सभी टिप्स को फॉलो करके आप हीट वेव के इफेक्ट्स को डेफिनेटली मात दे सकते हैं। हम ऐसे ही हेल्थ रिलेटेड इंफॉर्मेशनल वीडियोस आपके लिए हमारे चैनल पर रेगुलरली पोस्ट करते रहेंगे। Till then, stay healthy, stay safe.